जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं TEACHERS STUDENT HELPER। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक शाला एक परिसर संबंधित आदेश, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश है। तो चलिए शुरू करते हैं।
जैसे कि लेटर में बताया गया है, एक शाला एक परिसर योजना के क्रियान्वयन के फलस्वरूप बड़ी संख्या में माध्यमिक एवं हाई स्कूल जो पूर्व में पृथक पृथक संचालित थे, अब एकीकृत रूप से संचालित हैं एवं इनमें कक्षा छठवीं से दसवीं की पठन पाठन गतिविधियाँ की जा रही हैं। उक्त एकीकृत व्यवस्था लागू होने से माध्यमिक और हाई स्कूल में पूर्व से पदस्थ शिक्षक अब एकीकृत विद्यालय के शिक्षक के रूप में कार्यरत हैं। अतएव संसाधनों के युक्तियुक्त उपयोग के दृष्टिगत एकीकृत विद्यालयों में कार्यरत ऐसे समस्त शिक्षकों द्वारा कक्षा छठवीं से दसवीं तक की कक्षाओं का समान रूप से अध्यापन कराया जाएगा। पूर्व प्रावधान अनुसार माध्यमिक विद्यालयों में न्यूनतम तीन शिक्षक एवं हाई स्कूल में न्यूनतम छः शिक्षकों के स्थान पर अब ऐसी एकीकृत शाला जो कि छठवीं से दसवीं तक की है, शालाओं में न्यूनतम छः शिक्षक ही उपलब्ध होंगे। फिर दूसरा बताया गया है, समस्त एकीकृत शालाओं में जहां व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षक पदस्थ हैं, उनके द्वारा कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं में अध्यापन कार्य किया जाएगा। आशय यह है कि व्याख्याता उच्च माध्यमिक शिक्षकों द्वारा उनके विषय की ग्यारहवीं एवं बारहवीं कक्षाओं के अध्यापन के अतिरिक्त विद्यालय की शैक्षणिक आवश्यकता के अनुसार कक्षा छठवीं से दसवीं तक की कक्षाओं में भी अध्यापन कार्य किया जाएगा। उक्त छठवीं से दसवीं तक कक्षाओं का अध्यापन उच्च माध्यमिक शिक्षकों द्वारा उनके स्नातक के विषय के आधार पर कराया जाएगा। समस्त व्याख्याता एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक एवं शिक्षक द्वारा एक दिवस में सामान्यतः छः पीरियड का अध्यापन कराया जाएगा। फिर तीसरा बताया गया है, समस्त एकीकृत विद्यालयों में उपरोक्तानुसार अध्यापन व्यवस्था सुनिश्चित करने के पश्चात ही आवश्यकता या आवश्यक होने पर अति अतिथि शिक्षकों की मांग को स्वीकृति दी जाएगी। उपरोक्तानुसार निर्देशों का कड़ाई से पालन करना सुनिश्चित किया जाए। आदेश के पालन न करने की स्थिति में संबंधित लोक सेवक के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी।
तो दोस्तों, इस प्रकार का लेटर श्री अभय वर्मा जी के द्वारा डिस्पैच किया गया है, जो कि आयुक्त हैं हमारे लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के, और लेटर डिस्पैच होने की दिनांक है चार एक दो हज़ार बाईस। तो दोस्तों प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए कि आप में से कितने शिक्षक या कितने स्टूडेंट के विद्यालय में इस प्रकार की व्यवस्था होने जा रही है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद, जय भारत।